जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल naukari tak पे। आशा आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और जहां भी होंगे खुश होंगे। आज जो हम बात करने वाले हैं उन अभ्यर्थियों के लिए जो अभ्यर्थी NIOS से डीएलएड किए हुए हैं। इससे पहले भी हम वीडियो बना सकते थे, लेकिन मैंने सुप्रीम कोर्ट के आदेश का इंतजार किया। That's why आज हम वीडियो बना रहे हैं। और मैं फिर बोल दूं, इसमें मेरा अपना कोई राय और विचार नहीं है, हाँ, लेकिन कुछ आपको हम सलाह दे सकते हैं। तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। इसीलिए मैं डिजिटल बोर्ड पे ये सुप्रीम कोर्ट का जो आदेश आया है NIOS D.el.ed को लेके, सारे यूट्यूब पे चल रहा है कि अमान्य हो गया, बिल्कुल डिग्री को रद्द कर दिया गया। लेकिन क्या बिहार में जो बीपीएससी, बिहार में जो बीपीएससी बहाली हुई है, बीपीएससी फर्स्ट फेज की जो बहाली हुई है, यानी बीपीएससी टीआरई 1.0 में बहाल NIOS D.el.ed क्या होंगे बाहर, क्या होंगे बाहर? इन तमाम बिंदु पे दूसरा जो 2 साल वाला रेगुलर डीएलएड किए हुए हैं या जो 18 महीना वाला डीएलएड किए गए हैं, उस पे क्या होगा? और लास्ट में अब बीपीएससी, अब अब बीपीएससी मैंने जो ये लाइन लिखा है, अब बीपीएससी या शिक्षा विभाग ही तय करेगा कि आगे क्या होगा, और बीच में आता है एनसीटीई। तो तमाम जानकारी के लिए आप बने रहिए। फिलहाल हम इस पे विश्लेषण करेंगे, हमारे पास जो भी आंकड़े आए हैं और आपके न्यूज के आधार पे, ठीक है। यहाँ देखिए, पहला सुप्रीम कोर्ट का जो भी आदेश है वो माननीय सुप्रीम कोर्ट ने दिया है, तो मान्य तो होगा ही। अब आगे पहले पढ़ते हैं इसको क्या दिया है, साफ है हाँ? यहाँ देखिए, 18 माह का डीएलएड डिप्लोमा 2 वर्ष के डिप्लोमा के बराबर नहीं है, ऐसा शीर्ष कोर्ट यानी कि किसने कहा भाई, सुप्रीम कोर्ट ने कहा है। तो ये जो मामला है ये भी आप समझ गए। एक जब कोर्स चला था आज बिहार में लगभग 3-4 साल पहले, वो NIOS ने करवाया था डीएलएड, जो कि 18 महीने का था, और जो आजकल चल रहा है 2 साल वाला, उसको रेगुलर डीएलएड बोलते हैं, और 18 महीने वाले को NIOS D.el.ed बिहार में, मतलब सभी जगह चला था पूरे भारत में। तो इसमें मामला क्या, उसको पहले पढ़ते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने मंगलवार को महत्वपूर्ण फैसला देते हुए कहा है कि राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थान यानी NIOS से 18 महीने का डीएड डीएलएड डिप्लोमा पाठ्यक्रम 2 साल के डिप्लोमा के बराबर नहीं है। मामला यही फंसता है, क्योंकि बिहार में जो बहाली हुआ बीपीएससी फर्स्ट फेज के द्वारा, उसमें कहा गया कि 2 वर्षीय डिप्लोमा ही प्राथमिक में एलिजिबल है, तो फिर 18 महीने वाले को कैसे ले लिया गया? मामला तो फंस गया। समझिए बात को, आप भी समझिए। शीर्ष अदालत यानी सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सभी तथ्यों से जाहिर होता है कि NIOS से 18 माह डीएलएड डिप्लोमा को राष्ट्रीय शिक्षक शिक्षा परिषद यानी एनसीटीई जो गाइडलाइन बनाती है कि बीएड के लिए कौन योग्य है, डीएलएड के लिए कौन योग्य है, जेबीटी के लिए कौन योग्य है, बीटीसी के लिए कौन योग्य है, तो एनसीटी को भी लताड़ा है। देखिए यहाँ एनसीटीई ने शिक्षक भर्ती के लिए योग्यता के रूप में मान्यता नहीं दी है, बिल्कुल सही बात है। एनसीटीई ने बस दो वर्षीय डिप्लोमा को मान्यता दिया है, तो फिर 18 महीने वाले डिप्लोमा को बीपीएससी फर्स्ट फेज में कैसे बहाल किया गया? सुप्रीम कोर्ट का यह प्रश्न है सब, यहाँ ध्यान दीजिएगा सर। कोर्ट इस फैसले से NIOS से 18 माह का डीएड डिप्लोमा धारक नई शिक्षक भर्ती प्रक्रिया में शामिल नहीं हो सकते हैं। यहाँ ध्यान दीजिएगा क्या दिया हुआ है, पिछला बहाली हुआ उस पर कुछ नहीं लिखा हुआ है। ये कहा गया अब जो नई भर्ती आएंगी उसमें 18 महीने वाले योग्य बिल्कुल नहीं है। पढ़िए यहाँ, कोर्ट इस फैसले से NIOS से 18 माह का डीएलएड डिप्लोमा धारक नई शिक्षक भर्ती, जो अब नई शिक्षक भर्ती आएगी उस प्रक्रिया में शामिल नहीं हो सकते हैं। इतना तो कंफर्म है, जो अभ्यर्थी साढ़े नौ हजार जो अभी वन टू फाइव का बहाली आया है सेकंड फेज में, और जो NIOS डीएलएड पास अभ्यर्थी किसी कारणवश फर्स्ट फेज में फेल हो गए, फिर भर दिए, अब वो एलिजिबल नहीं होंगे, वो बाहर हो गए। जस्टिस बी आर गवई और प्रशांत किशोर मिश्रा की पीठ ने नैनीताल हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ उत्तराखंड सरकार और जयवीर सिंह व अन्य द्वारा दाखिल विशेष अनुमति याचिका को स्वीकार करते हुए यह फैसला दिया है। पीठ ने हाई कोर्ट के उस फैसले को रद्द कर दिया जिसमें कहा गया था कि NIOS से 18 माह का डीएलएड डिप्लोमा पाठ्यक्रम दो साल के डिप्लोमा के बराबर है। क्योंकि पटना हाई कोर्ट में भी केस चला था NIOS D.el.ed को लेके कि वो मान्य है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इसको रद्द कर दिया। सीधे शब्दों में समझे कि आप भविष्य में वन टू फाइव में जो भी NIOS D.el.ed वाले हैं, अट्ठारह माह वाले, अट्ठारह माह वाले, वो एलिजिबल आप नहीं होंगे। हाँ, भविष्य में क्या होगा, पुनर्विचार याचिका आप दायर किया जाएगा आप सभी के द्वारा, जो भी इसमें है वो तो बाद की बात है, वो तो कोर्ट की मामला है। शीर्ष अदालत ने कहा है कि हाई कोर्ट का यह कहना गलत है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा जो हाई कोर्ट ने फैसला दिया था वो गलत है कि दोनों डिप्लोमा बराबर है। NIOS द्वारा तेईस अगस्त 2010 और 29 जुलाई 2011 की अधिसूचनाओं के स्थान पर इस आशय की 18 माह के डिप्लोमा पाठ्यक्रम कोई अधिसूचना जारी नहीं की गई थी, जिसमें शिक्षकों की नियुक्ति के लिए न्यूनतम योग्यता के रूप में न्यूनतम दो वर्ष के डिप्लोमा का अनिवार्य योग्यता माना गया था। यह टिप्पणी करते हुए शीर्ष कोर्ट ने फैसला रद्द कर दिया। अब मामला आपको समझ में आ गया होगा हम क्या बोल रहे हैं, और आप खुद समझदार हैं, न्यूज भी देख रहे हैं। इस न्यूज का विश्लेषण मैंने आज किया क्योंकि कोर्ट से बढ़ के न हम है न आप है, वो भी सुप्रीम कोर्ट। तो 18 माह वाले जितने भी हमारे प्यारे साथी खासकर बिहार में बहाल हुए बीपीएससी फर्स्ट फेज में, हमें जहां तक लगता है उनको कोई दिक्कत नहीं होगी।
हो भी सकता है, लेकिन जहां तक मेरा सेंस जाता है जो बहाल हो गए हैं उन पे दिक्कत नहीं होगी। तो भगवान से आप प्रार्थना भी कीजिए और आगे जो कदम होगा वो आप उठाइए, क्योंकि ये जिम्मेवारी आपका है। लेकिन भविष्य के भावी शिक्षक बीपीएससी सेकंड फेज में 18 माह वाले डिप्लोमा जो किए हैं NIOS से, वो अब योग्य नहीं है। पेपर में देख लीजिए, नई शिक्षक भर्ती प्रक्रिया में शामिल नहीं होंगे, है ना। तो ये आपने देखा है ना, उसकी सच्चाई क्या, उसको भी मैंने बताने का प्रयास किया। शीर्ष कोर्ट के फैसले के बाद डीएलएड डिप्लोमा धारक नई शिक्षक भर्ती प्रक्रिया में शामिल नहीं हो सकते हैं, साफ आदेश दे दिया गया। उसके बाद उच्चतम न्यायालय की पीठ ने नैनीताल उच्च न्यायालय के फैसले को पलटा। अब आते हैं अहम मुद्दा, जिस मुद्दा पर मैंने स्टार्टिंग में ही बोला कि आप बने रहिएगा, विश्लेषण का अंतिम अंतिम में हम संक्षेप निकालेंगे। पहला, हम स्टार्टिंग करते हैं बाबा इससे। अब जो भी कुछ होगा वो बीपीएससी और शिक्षा विभाग बिहार सरकार ही इस पे निर्णय लेगी। क्योंकि आपको मैं बता दूं, बीएड हमारे बीएड के साथ या डीएलएड के साथ ही, क्योंकि मैंने सभी को पढ़ाया है, सभी के साथ मैंने खड़ा रहा है और मैंने कभी किसी का पक्षपात नहीं किया। बीएड का भी मामला आया, बीएड को वन टू फाइव से बाहर किया गया, कुछ लोग हंसते थे, हम तो नहीं हंस सकते हंस सकते ना, क्योंकि हमारे सभी अपने बच्चे हैं। लेकिन दुख होता है कि जब बीएड को बाहर किया गया वन टू फाइव से, वही स्थिति अब NIOS D.el.ed के साथ हो गया। नई शिक्षक भर्ती में बिल्कुल वो एलिजिबल नहीं होंगे, ये तो तय हो गया। लेकिन पीछे जो बहाली हुई थी one two BPSC first phase से बहाल नवनियुक्त शिक्षक NIOS D.el.ed वाले होंगे बाहर क्या? ऐसा कोई अभी तक सूचना नहीं आया है। आप लोग निश्चिंत होकर पढ़ाइए और किसी का बद्दुआ मत लीजिए, उल्टा टीका टिप्पणी मत कीजिए। जब दूसरे को आप हंसते हैं तो आप पे भी भगवान हंसा देता है, है ना। कोई भी, हम विद्यार्थी की भाषा बोल रहे हैं, बिल्कुल आप निश्चिंत रहे, बिल्कुल अभी तक आप बाहर नहीं है। हमें जहां तक लगता है 99% आप बाहर नहीं होंगे, लेकिन भविष्य में नहीं एलिजिबल है। तो ये मामला रेगुलर डीएलएड, रेगुलर डीएलएड का मतलब हुआ एक्यूरेट दो साल वाला, और NIOS D.el.ed का मतलब हुआ मात्र अठारह महीना। ये साफ जगजाहिर हो गया। तो भविष्य में देखते हैं क्या सूचना निकल के आती है, और आप सभी के द्वारा NIOS D.el.ed वाले हो सकता है कि पुनर्विचार याचिका भी दायर करें, क्योंकि ये डबल बेंच का फैसला है। तो आगे की प्रक्रिया क्या होगी वो हम बताने का ही प्रयास करेंगे, लेकिन जो वहां से सूचना आएगा वो ही हम आपको बताएंगे। हम और यूट्यूबर की तरह हम यूट्यूबर नहीं है, हम एक शिक्षक हैं। तो सूचना कुछ आवे बोल दे ये हमसे नहीं होगा। तो अगर वाकई में अगर ये सूचना अच्छा लगता है आपको, अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को इस वीडियो को शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस वीडियो को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर हम बता दें, क्योंकि लास्ट में बताना है, आप सभी को हम बोलना चाहेंगे, जब आप यूट्यूब खोलते हैं, ये इसलिए बताना जरूरी है क्योंकि आप वीडियो देखने के बाद बाय मिस्टेक भूल जाते होंगे। तो स्मॉल में बोलिएगा N A U K A R I, ये नौकरी स्पेस तक आप ये क्लिक कर लीजिए। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे सब्सक्राइब आएगा, S B S C R I B E subscribed, इस पर आप क्लिक कर लीजिएगा।
ये मोटा आ रहा लगता है। सब्सक्राइब पर क्लिक करने के बाद आप ठीक है, तो ठीक है लगता है, तो धुंधला आ रहा है। तो और इसके बाद यहाँ पे ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा। क्या कर लीजिएगा? ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा, जिससे कि आपको जो भी जानकारी होगा नौकरी से रिलेटेड वो आपको मिलता रहेगा। आज के वीडियो में इतना ही। खूब खुश रहिए। जय हिंद, जय भारत।